चौथा, अगर W1 contained हो W2 में, इंप्लाई परब में क्या रिलेशनशिप होगा? हाँ, पहले का आंसर क्या देंगे?
पहले में तो वी आ जाएगा सर।
हाँ, हमने क्यों आएगा वी? क्योंकि हमने पढ़ा था, क्या पढ़ा था? Zero is the only vector orthogonal to every vector of V। ठीक है, जीरो ही सिंगलटन जीरो ही एक ऐसा वेक्टर है जो हर एक वेक्टर we के हर एक वेक्टर के ऑर्थोगोनल है। ठीक है, तो इसलिए हर एक वेक्टर आ जाएंगे इसके ऑर्थोगोनल। और वी पर कितना आएगा?
Zero sir.
Singleton zero. और यहाँ क्या आएगा?
जीरो आ जाएगा सर यहाँ भी।
हाँ, क्योंकि W और W पर में कुछ भी कॉमन नहीं होता, सिर्फ एक जीरो कॉमन होता है। जीरो दोनों के पास होती है, क्योंकि दोनों सब स्पेस है, सब स्पेस के पास जीरो पक्का होती है क्योंकि खुद वेक्टर स्पेस होता है। तो वैसे तो डिसजॉइंट होते हैं, लेकिन इनमें जो कॉमन पार्ट होता है वो क्या होते हैं? सिंगलटन जीरो होता है। फिर भी डिसजॉइंट बोलते हैं। सेट में डिसजॉइंट का मतलब अलग है और डिसजॉइंट सब स्पेस का मतलब अलग है। डिसजॉइंट सब स्पेस वो होते हैं जिनके इंटरसेक्शन में क्या हो? Singleton zero. Next क्या आएगा? फोर्थ।
ये रिवर्स हो जाएगा सर।
हाँ, ये रिवर्स हो जाएगा। ये पेपर में, गेट के पेपर में एज it is result आए हुए हैं, ये ऑप्शन डाल डाल के ऐसे। तो क्या होता है? W2 पर अब कंटेंट करता है W1 पर अब में। इन सबके प्रूफ्स भी हैं चारों के। ठीक है, कंटेनमेंट वाला रिजल्ट है, रिवर्स है। प्रूफ बहुत आसान है इसके, आप किसी बुक में चेक कर सकते हो। दोनों रिजल्ट है ये, तो दो रिजल्ट आपको ये रिमेम्बर करने हैं। क्लियर है?
Yes sir.
Okay, मैं क्या ले लेता हूं अब, प्रैक्टिकल एग्जांपल ले लेता हूं। मैंने एक उठाया, लेट we उठा लिया मैंने, are square over are, और इस पे स्टैंडर्ड इनर प्रोडक्ट डिफाइन कर दी, and define standard inner product on V by U और V की इनर प्रोडक्ट कैसे कर दी, x1 y1 plus x2 y2, where u कितना है, x1 y1 है, सॉरी x1 x2 है, v कितना है, y1 y2 है। ये v है, ये u है, r square के एलिमेंट है। ये मैंने इनर प्रोडक्ट स्पेस डिफाइन कर दी और मैंने W1 ले लिया, let W1 W2 W3 W4 are sub spaces of V। W1 को तो मैंने डिफाइन कर लिया यूं x, 0 से, सच that x क्या है, रियल है। W2 को मैंने डिफाइन कर लिया 0, y से, y r है। और W3 को मैंने डिफाइन कर लिया x, x से, x क्या है, r है। W4 को मैंने डिफाइन कर लिया x और हाफ x से, x है रियल है। ठीक है, क्या W2 orthogonal complement है W1 का? मेरे क्वेश्चन ये है,
Yes sir.
पहला, हाँ, क्या W2 orthogonal complement है W2 का, W1 का? अगला है सेम क्वेश्चन, क्या W3 orthogonal complement है W1 का? क्या W4 orthogonal complement है W2 का? दो जवाब।
क्या कहिएगा?
पहले में तो यस आ जाएगा सर।
हाँ पहले में तो यस आ जाएगा, क्यों आएगा यस बताओ?
सर क्योंकि इनकी इंटरसेक्शन मल्टीप्लाई करेंगे ना sir, x into 0 plus 0 into y, तो 0 आ जाएगी सर।
इनर प्रोडक्ट डिफाइंड है सर स्टैंडर्ड ना, तो वो तो जीरो ही आएगा।
हाँ
U W1 comma W2 निकालेंगे, इसका कोई भी एलिमेंट लेके, इसका कोई भी एलिमेंट लेके।
हाँ भाई इनकी एलिमेंट की आपस में इनर प्रोडक्ट कितनी है? जीरो है। और इनके इंटरसेक्शन में क्या है? सिंगलटन जीरो है,
सर 0।
क्योंकि इंटरसेक्शन बात बड़ी बता रहा है, ठीक है। परपेंडिकुलर के साथ साथ क्या है? इंटरसेक्शन में जीरो है, इसलिए क्या है ये ऑर्थोगोनल कॉम्प्लीमेंट है इसका। क्या W3 है W1 का?
Yes sir.
कैसे
सर ये इक्वल है ना सर, इससे नहीं हो सकता ये ना सर। अगर कंपोनेंट वाइज मल्टीप्लाई करेंगे ना सर, फिर तो सर एक्स आ जाएगा, एक्स स्क्वायर।
बताओ?
ठीक है सर। नहीं है सर,
नहीं है, क्योंकि आप है 1 0 उठा लो किससे? W1 से। लेट 1 0 किससे उठाया? W1 से। एंड कोई 1 1 उठा लो W3 से उठा सकते हैं ना, अलाउड है क्योंकि इस तरह के एलिमेंट है इसमें। अब इनकी इनर प्रोडक्ट करना, इनके नाम दे दो,
1 आ जाएगी सर।
हाँ इसका दे दो स्मॉल W1, इसका नाम दे दो स्मॉल W2। जब मैं इनकी इनर प्रोडक्ट करूंगा W1 W2 की स्मॉल की, तो 1 into 1 plus 0 into 1, तो 1 plus 0 1 not equal to 0। ठीक है, तो हम कह सकते हैं ऑर्थोगोनल कॉम्प्लीमेंट नहीं है। नो। क्या W4 है W2 का? बताओ।
No sir,
यहां भी क्या आएगा? नो, मना करना है।
no.
सर W2 sir 1 1 क्यों लिए हैं?
क्या
W2 1 1 क्यों लिए हैं सर?
1 1?
हाँ W2 आप 1
W3 में एलिमेंट इस टाइप का है, जो फर्स्ट कंपोनेंट लेना है वही सेकंड लेना पड़ेगा आपको।
जी।
1 2 W3 में नहीं है, 1 2 W3 के पास नहीं है।
तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ सर, आप W2 equal to लिए हैं ना 1 1,
हाँ,
वो स्मॉल लिखे हैं क्या? स्मॉल W2 लिखे हैं?
W3 है वो।
बस नाम लिख दिया ना एलिमेंट का, you भी ले लो भाई, इनका नाम है, आप इसको यू कह लो, इसको वी कह लो,
ओके सर, ओके सर, मैं कैपिटल समझ रहा था इसीलिए।
हाँ इसको यू कह लो, इसको वी कह लो। वी नाम में क्या रखा है? नाम में तो मैं आपको अमरजीत नान कह देता हूँ, आप नान थोड़ी हो, आनो, ठीक है। नोटेशन है, जस्ट नेमिंग नहीं है ये। यू और वी की इनर प्रोडक्ट क्या आ रही है यहाँ पर? Non zero. तो नेट में यही तो करता है वो, नेट में वो नोटेशन बड़ी अजीबोगरीब लेके आएगा जिनको हमने नहीं देखा होता। हम सिर्फ है ना सब्जेक्ट वही होता है, आधी भाषा तो है ना नोटेशन बदल दी, उसी से चेंज हो जाता है सारा कुछ, हड़बड़ाहट हो जाती है। हमें लगता है तो हमने तो कुछ देखा ही नहीं है, नई चीज है, ठीक है ना। उसके कहने का ढंग बदल गया है, बात वही कहना चाहता है वो, लेकिन उस सिंबल सिंबल वो अलग यूज करती है। तो ह्यूमन टेंडेंसी ये है कि जो उसको ने देखा होता है पहले उसमें कंफर्टेबल फील करता है, जो नई चीज देखी होती है ना उसमें कंफर्टेबल फील नहीं करता मनुष्य, कोई भी हो, क्योंकि कंडीशनिंग कर लेता है मनुष्य, कंडीशनिंग बहुत जल्दी करता है। एक ही व्यवहार है लगातार करते रहो, उसी का आदी हो जाता है। थोड़े दिनों बाद अगर वो व्यवहार ना करें, वैसे ही बिहेवियर ना करें हम, तो हमें लगता है कि यार कुछ चेंज है, बदलाव है, ठीक है। सब्जेक्ट में भी कंडीशनिंग होती है। मैथ में कंडीशनिंग ये हो जाती है कि हम ग्रेजुएशन में नोटेशन जो पढ़ते हैं हम उसके हैबिचुअल हो चुके होते हैं, और इतना हैबिचुअल हो चुके होते हैं कि उसने एग्जाम में नोटेशन चेंज कर दी, हमारी वही सिटी पिटी गुल। क्यों? क्योंकि हमारे साथ कंडीशनिंग हो रही है। तो कंडीशनिंग से ऊपर उठने का आसान काम नहीं है, कम ही लोग उठ पाते हैं। जो कंडीशनिंग से ऊपर उठ जाते हैं वो तरक्की कर जाते हैं, और जो लाइफ में कंडीशनिंग पे रह जाते हैं वो पीछे रह जाते हैं, क्योंकि वो चीजों के साथ अटैच हो जाते हैं, और जो चीजों के साथ अटैच हो जाएगा वो मारा जाएगा। क्योंकि डिटैच होना जरूरी है।
ठीक है, मनुष्य का स्वभाव तो निर्जीव चीजों के साथ अटैच हो जाना भी है, संजीव तो बहुत दूर की बातें हैं। ठीक है, किताबों के साथ अटैच हो जाता है मनुष्य, नोटेशन के साथ अटैच हो जाता है, तो फिर नेट में अटैचमेंट काम नहीं करती। नेट तो उसी का क्लियर होता है जिसके लॉजिक काम करते हैं, वहां पर तथ्य काम करते हैं। तो इसलिए इससे बचो। नई नोटेशन देता है वो अच्छी बात दे रहा है। हमें क्वेश्चन रीड, नए नए क्वेश्चन मिलते हैं, अनसीन क्वेश्चन मिलते हैं, तो वहां हमें लगता है एक अनजान व्यक्ति को जानना कितना मुश्किल होता है। और एक हम जिसको जानते हैं पहले, एमएससी में क्या होता है,
थोड़ी देर के लिए आपको फोन चाहिए,
अभी थोड़ी देर में दूंगा,
थोड़ी देर में
हाँ अभी नहीं, चलो मुझे पढ़ाने दो। नो
बस आप एक बार दे दो, फिर आप ले लेना।
क्या करेगा,
चाहिए मेरे को
क्या करेगा, काम बता।
काम बता, देखूंगा कल का हीरो,
नो, देखने के लिए नहीं है, कल का हीरो देखेगा, चल
कल का मैंने देखा नहीं था।
बाद में देखिए तू, चल यार मेरे को पढ़ाने दे, अभी नहीं दे सकता, बाद में तेरे साथ बात करूंगा, बाद में दे दूंगा मैं, चल यहाँ से चल।
और एक बार दे आपको कैसे, आपको तो बस देना है, आपको देना तो लेना
मुझे ढूंढना पड़ेगा कहाँ रखा है, ढूंढना पड़ेगा, ढूंढना पड़ेगा, मुझे याद नहीं, ढूंढ ले, ढूंढ ले।
होगा बस।
नहीं यार तुम चलो भी आगे,
Yes sir.
जी सर।
आगे कुछ इस तरह के क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन पेपर में आए भी हुए हैं। किस चैप्टर से है, इनर प्रोडक्ट से है। एक मिनट अभी दिखाता हूँ मैं आपको। इस तरह के क्वेश्चन बहुत आते हैं पेपर में। हाँ, कोई वेक्टर दे देगा वो, कोई वेक्टर दे देगा वो, इस तरह से देगा, लेट डब्लू, डब्लू दे दिया उसने 1 2 3 1 1 2 3 1, इसका वेक्टर है R4 का, बी ए वेक्टर इसमें है, ये R4 में है, बिल्कुल है, सहमत है। फाइंड Find an orthogonal basis for W पर। ये क्वेश्चन है, मतलब एक, क्योंकि बेसिस यूनिक नहीं होते ना, वो एक मांग रहा है हमसे, हम तो इनफाइनाइटली मैनी जानते हैं, ठीक है ना, वो तो हमसे सिर्फ एक की डिमांड कर रहा है, हम बेसिस जानते हैं इनफाइनाइटली मैनी है, इसके ऑर्थोगोनल इनफाइनाइटली मैनी वेक्टर होंगे, ठीक है ना, जो डब्ल्यू पर के होंगे। तो पहले तो मैं डब्ल्यू पर की कंस्ट्रक्शन करूंगा यहाँ पर, तो ऐसे सवाल पेपर में आए हुए हैं ये। तो सबसे पहले क्या है, इत्मीनान से डब्ल्यू परब की डेफिनेशन लिख दो। डब्ल्यू परब क्या है, डब्ल्यू परब में किसके आते हैं, वेक्टर स्पेस के वो एलिमेंट आते हैं, ठीक है। तो मुझे जनरल लेना पड़ेंगे, जनरल में किस तरह के, x1, x2, x3, x4, ये लेना पड़ेगा, ठीक है। इस वेक्टर का नाम क्या ले दिया मैंने, v। हालांकि पीछे लिखने की आदत नहीं होती, v को सब पहले लिखते हैं हम, लेकिन यहाँ नोटेशन चेंज कर दी, ठीक है, मैंने बाद में लिख दिया, क्या फर्क पड़ गया कि v की किसके साथ इनर प्रोडक्ट W के साथ जीरो है। अच्छा एक बात याद रखो, अगर इनर प्रोडक्ट वो डिफाइन कर दे आपको वही वाली लेनी पड़ेगी, अगर इनर प्रोडक्ट वो डिफाइन ना करे तो कौन सी लेंगे, ऑलवेज स्टैंडर्ड, जनरल स्टैंडर्ड लेंगे। स्टैंडर्ड आप जानते हो, sum of product of each entry, मतलब x1, x2, x3, x4 इसके R4 के, सच that अब v की w से इनर प्रोडक्ट करो, 1x1 plus 2x2 plus 3x3
Plus x 4।
1x4 is equal to 0। अब ये किस चैप्टर पे चले गए हम, किस चैप्टर पे बात हो रही है, थर्ड चैप्टर पर, होमोजीनियस सिस्टम ऑफ इक्वेशंस।
होमोजीनियस सिस्टम
तो वहां बोला गया था कि चैप्टर आपका पीछा नहीं छोड़ेगा, और वाकई नहीं छोड़ रहा है, ठीक है। अगर वहां से बेस हमें क्लियर है, कुछ भी नहीं आगे,
एक ही इक्वेशन मिला।
मतलब अगर मैं इसको मैट्रिक्स फॉर्म में लिखूं तो कैसे लिखूंगा, मैं इसको लिखूंगा 1 2 3 1 और वेक्टर को लिख दूंगा कॉलम वेक्टर, यूं x1 x2 x3 x4, और इनकी आउटपुट क्या बनी, 0। तो सारी स्टोरी किस पे डिपेंड करती है, मैट्रिक्स ए पर। ए मैट्रिक्स कितनी है, 1 2 3 1। रैंक कितना है ए का, सारा कहानी ए पे डिपेंड करती है। रैंक ए का कितना है, आर कितना है, कितना है रैंक, 1 है।
1 है सर।
नंबर ऑफ वेरिएबल कितने हैं,
4
4 है। फ्री वेरिएबल कितने हैं,
3।
3 हो गए, n - r होते हैं। ठीक है, तो डायमेंशन W पर हुए कितने हो गए, 3। वेक्टर स्पेस ये है ही है, इसके डायमेंशन भी है, तो डायमेंशन जो W पर के होंगे वो होंगे 3। ठीक है, अब इसके हमने निकालने हैं बेसिस, और बेसिस भी ऐसे वैसे निकालने ऑर्थोगोनल। ठीक है, W के, तो W पर के जो ऑर्थोगोनल बेसिस हैं यहां से आएंगे, यहां से बताओ कौन कौन फ्री है। एक पिवोट आया है ना,
X3 X4,
हाँ, x2 x3 x4 are free. ठीक है, तो हम बोल देंगे where x2 x3 x4 are free.
X1 X2 ना, X2 X3 को 0 लेके X4 को 1 ले लेंगे सर।
यस, ऐसा ही करते होते हैं। जब 3 फ्री हो ना, एक किसी एक को 1 बाकी दो को 0। Where x1 x2 x3 and x। अच्छा, इसमें किसी को भी कह सकते हो आप फ्री, जरूरी नहीं है कि मैं पहले कहूं दूसरे तीसरे चौथे कह लूंगा। अब क्वेश्चन की डिमांड के अनुसार चलूंगा मैं वहां पर, कई बार पेपर में ऑप्शन के हिसाब चलना होता है। तो ये तीनों फ्री है, तो 2 को 0 लो, तीसरे को 1 ले लो, क्योंकि चॉइस आपकी किस किस के लिए है, x2 के लिए, x3 के लिए, x4 के लिए। x1 मैंने निकालना है, पहला मैंने निकालना है, चॉइस इनके लिए। ये ले सकते हो आप 1 0 0, सबसे आसान है, 0 1 0 0 0 1। बता सकते हो x1 कितना आएगा जब 1 0 0 लेते हैं? तो आपको इस इक्वेशन में पुट करना पड़ेगा, इस इक्वेशन में।
बताओ कितना आया है x1? करो fill in the blanks complete. कितना आया पहले केस में x1? बोलो।
-2।
-2।
-2 sir.
दूसरे में
-3 sir.
-3, third में
-1 sir.
-1,
यहाँ पे 1 आएगा ना सर, 4x4 की जगह पे।
हाँ 1, तो -1। ठीक है, तो कौन कौन से हो गए ऑर्थोगोनल बेसिस? -2 1 0 0 पहला, दूसरा -3 0 1 0, तीसरा -1 0 0 1, ये हो गए। ठीक है, आप एन की प्रोडक्ट करके देखो W के एलिमेंट के साथ, सबके साथ जीरो है, देखो इसके साथ जीरो है सबकी, ऐसा नहीं है कि एक की, सबकी। इसी करके देखो आप, इसी करके देखो, इसी करके देखो, जीरो आएगी आएगी।
यस सर, 0 आएगी सर।
समझाई बात? प्रोसीजर समझ में आया ना सबको?
Yes sir.
अब जैसे मैं दे रहा हूं आप लोगों को एक क्वेश्चन, करिए। क्वेश्चन है, let capital W be the subspace of R5 by of R5 spanned by U। पांच टप्पल है U, पांच टप्पल क्या है? 1 2 3 -1 2, and V 5 tuple है, क्या है? 2 4 7 2 -1। Find a basis of the orthogonal Complement W perp of W, निकालो फटाफट। वही तरीका है भाई, इसके साथ भी इनर प्रोडक्ट जीरो है, इसके साथ भी इनर प्रोडक्ट जीरो है, क्योंकि W इनसे स्पेंड है। करो इसको।
किसी का कुछ निकला?
जी सर, डायमेंशन 3 आया सर।
डायमेंशन 3 आया, ठीक है।
और सर पहला वेक्टर लिखिए -2 1 0 0 0,
क्या है वेक्टर पहला?
-2 1 0 0 0।
बिल्कुल सही है।
तीसरा लिखिए 13 0 -4 1 0,
हाँ, कितना?
13 0 -4 1 0।
हाँ
थर्ड वेक्टर होगा -17 0 5 0 1।
हाँ
सर इतना आया मेरा -17 0 5 0।
हाँ, ठीक है, यही बनेंगे ना, सबके बन गए, निकल गए।
हाँ जी सर, यही बने हैं सर।
ओके फिर ठीक है, सही है।
Hello sir.
हाँ हेलो,
सर एक बार बता दीजिए इसे।
हाँ देखो ऐसे क्वेश्चन में हमेशा क्या है, डेफिनेशन पे जाओ। डेफिनेशन क्या है, तो पहले तो मैं डब्लू परब की डेफिनेशन लिखूंगा। डब्लू परब में क्या आएंगे, वो डब्लू आएंगे इसके R5 के, सच that W की यू के साथ इनर प्रोडक्ट 0 है एंड W की V के साथ इनर प्रोडक्ट है वो भी 0 है। तो इसको अगर मैं एक्सपेंड करके लिखूं, इसमें 5 टप्पल आएंगे, x1, x2, x3, x4, x5, 5 tuple आ गए। कहाँ से? R5 से। इस 5 टप्पल की प्रोडक्ट इसके साथ 0 है, यानी कि 1x1, 2x2, 3x3 minus 1x4 plus 2x5 0 है। फिर इसके साथ 0 है, मतलब 2x1 plus 4x2 plus 7x3 plus 2x4 minus 1x5 0 है। ये बन गया। और ये क्या है, होमोजीनियस सिस्टम है। तो इसको लिखने की प्रैक्टिस करिए आप पहले अच्छे से सिस्टम में, क्योंकि ये हमारी थर्ड चैप्टर की रिवीजन है। अगर हमें थर्ड चैप्टर आता है तो आधी समस्याएं हमारी पार है। मैट्रिक्स में कैसे लिखोगे इसको, 1 2 3 -1 2 ऐसे, फिर 2 4 7 2 -1, और यहाँ 5 tuple x1 x2 x3 x4 x5 कितना है, 0 है। अब ए का रैंक निकालिए, ए का रैंक कैसे निकलेगा? पहली को तो कॉपी करो, 1 2 3 -1 2, दूसरी में से दुगना घटा दो फर्स्ट का, ये 0 ये 0 ये 1, जब दुगना घटाओगे ये चौका लग गया, दुगना घटाओगे तो ये -5 हो गया, ये बन गया। तो रैंक कितना है? 2। तो रैंक है 2। Number of variable 5, free variables n minus r, 5 minus 2 3। Free variable कौन कौन से हैं? अगर हम श्योम सीरीज की बुक के अकॉर्डिंग चले, जिस कॉलम में पिवोट नहीं आया वो है x2 free है, x2, x4, x5 are free variables. ठीक है, डायमेंशन 3 हो गए। अब किसी एक को 1 मान लो, बाकी दो को 0, मतलब क्योंकि 5 वेरिएबल निकालने हैं हमने, एक तो x1 निकालना है, एक x2 निकालना है, एक x3 निकालना है, एक x4, एक x5। यहां से इंफॉर्मेशन मेरे पास ये है कि x2, x4, x5 free है। एक बार x2 को 1, x4 और x5 को 0, एक बार x4 को 1, बाकी दोनों को 0, एक बार x5 को 1, बाकी दो को 0। तो ये तीन तीन पता चल गए, दो का और पता करना है। तो पहले इस इक्वेशन को सॉल्व करिए। ये इक्वेशन कितनी है? x3 plus 4x4 minus 5x5 0 है। फिर करिए ऊपर वाली को, 1x1 है, 2x2 है, 3x3 है, माइनस 1x4 है, फिर बैक सब्स्टिट्यूशन करते हैं ना, प्लस 2x5 है। तो बताओ कितना आएगा यहां से, बता सकते हो? x3 कितना आएगा?
कितना आ गया पहले सेट के अकॉर्डिंग?
0 sir.
Sir इसको मैं ऐसे नहीं किया।
कितना आ गया x, कितना x3?
0 sir.
0। x1 निकालने के लिए यहाँ पुट कर दो सारी वैल्यू, कितना आएगा x1?
-2.
-2। देखो फर्स्ट सेट मिल गया। अब सेकंड सेट ढूंढो कितना है, कितना आएगा सेकंड सेट में x3?
Yes sir. -4
-4। x1 कितना आएगा यहाँ रखो, x2 की जगह 0, x3 की जगह -4, x4 की जगह 1, x5 की जगह 0।
plus 13
कितना आया?
12
Sir -13,
13 13
-13,
sir 13.
13 plus 13.
13, 13 आ गया। तीसरे सेट में ढूंढो
X3 5
x3 5, कितना है x1?
15 -17.
कितना? -17।
Yes sir.
ठीक है, तो इस तरह से निकाल लेंगे हम।
15.
अच्छा, कई बार क्या करता है वो, चलाकी कर देता है पेपर में। पेपर में चलाकी क्या करेगा वो, इसको माइनस से मल्टीप्लाई करके दे देगा। मतलब क्या करेगा वो, यूं कर देगा 2 -1 0 0 0। क्या तब भी सही है? ऐसा करता है कई बार, हमें ऑप्शन की तरफ भी निगाह मारनी पड़ती है। क्या तब भी सही है? हाँ,
जी सर।
स्केलर से मल्टीप्लाई करने पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, नॉन नेगेटिव स्केलर से। ठीक है।
Yes sir.
हाँ, एक रिजल्ट हो रहा है।
रिजल्ट क्या है? If capital W is a subspace of a finite, जो यहाँ वर्ड है फाइनाइट बड़ा इंपॉर्टेंट है, finite dimensional inner product space V, inner product space V, then जो V होगा वो डायरेक्ट सम होगा इसका, W का और W परब का। That is V is a direct sum of W and W परब, इनका डायरेक्ट सम है। ऐसा हमने ये पहले भी किया था ये। तो डायमेंशन V के कितने होंगे, क्योंकि डायरेक्ट सम की भाषा जानते हो ना आप। पहली बात क्या है, W और W पर में जो कॉमन एलिमेंट है वो सिंगलटन जीरो है। दूसरा जो V है लीनियर सम है W का और W परब का। ये दो बातें हैं। मैंने डायरेक्ट सम की डेफिनेशन लिखी है, कुछ नहीं लिखा है यहाँ पर। मैं डायमेंशन W परब के निकालना चाहता हूँ कितने आएंगे, यहाँ पे लगा दो फार्मूला, डायमेंशन V के प्लस डायमेंशन W के प्लस डायमेंशन W परब के। डायमेंशन V के मान लो n है, डायमेंशन W के मान लो m है, तो डायमेंशन W परब के कितने हो जाएंगे, जो डायमेंशन बनेंगे W परब के वो क्या बनेंगे, n minus m बनेंगे। ठीक है, क्योंकि डायरेक्ट सम है भाई ये, डायरेक्ट में सिंगल कॉमन तो जीरो है, तो इंटरसेक्शन वाला फार्मूला मत लगाना, सीधा खुल जाएगा ये। ठीक है, n minus m हो जाएंगे। अब यही तो क्वेश्चन कर रहे थे हम।
ठीक है ना भाई, हम यही तो काम कर रहे थे। अब वो पेपर में हमसे पूरा सवाल नहीं पूछेगा, बेसिस वगैरह नहीं पूछता। मान लो क्वेश्चन उसने दे दिया, क्वेश्चन उसने दिया let capital W be a subspace of R4 over R generated by the vectors। कौन कौन से वेक्टर जैसे जनरेट हो रहा है? एक तो U1 से, U1 है 1 2 3 -2, दूसरा है U2, U2 है 2 4 5 -1 से। Then dimension W पर के पहला ऑप्शन दे दिया 1, दूसरा 2, तीसरा 3, चौथा 4, कितने होंगे? कितने होंगे?
3
कितने हो जाएंगे?
नहीं 4 सर, 2 2 सर,
3 3
क्यों 3
क्योंकि V कौन है यहाँ पर? ये V है,
R
2 होंगे sir.
Dimension
2 हो।
2
V कितने हैं यहाँ पर? 4 है।
2 हो जाएंगे सर,
फिर डायमेंशन W के निकाल लो कितने हैं। W इनसे जनरेट है U1 U2, मतलब W इनसे पैदा हो रहा है U1 U2 से।
2 हो जाएंगे। LI है दोनों,
ये देख लो कितने LI हैं इसमें,
दोनों LI है, दोनों LI।
दोनों LI हैं, स्केलर मल्टीपल नहीं है दूसरे के। तो फार्मूला लगा दो, तो डायमेंशन W पर के क्या हो जाएंगे? 4 - 2 2 हो जाएंगे, ये आ जाएगा। ठीक है, हम बेसिस निकालेंगे यहाँ पर, जहां पूछता है वही बात करेंगे, क्योंकि बेसिस निकालना यहाँ मूर्खता है, टाइम वेस्टेज है। हम क्यों निकाल लें, हम सीधा फार्मूला लगा देंगे। हम क्यों W पर को बनाए, टाइम वेस्ट करें। ठीक है, तो जहां जरूरत होती है उसी अकॉर्डिंग काम करना होता है हमें। ठीक है जी, समझ गए?
Yes sir.
Okay, यूवी बाहर चल, यूवी बाहर चल भाई। नहीं यार फिर यहाँ आवाज आती, मेरे पास है ना आवाज आती है। अब है प्रोजेक्शंस, जो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा है वो है प्रोजेक्शंस के ऊपर। तो प्रोजेक्शंस क्या होती है इसको पढ़ते हैं। प्रोजेक्शंस पढ़ने से पहले थोड़ा सा हमें 4 ईयर कोफिशिएंट्स भी पढ़ने पड़ेंगे। 4 ईयर कोफिशिएंट पढ़ने पड़ेंगे। 4 ईयर कोफिशिएंट पढ़ने के बाद आपको है ना प्रोजेक्शन समझ में आ जाएगी, बगैर 4 ईयर कोफिशिएंट्स पढ़े नहीं आ पाएगी। देखो एक होती है लीनियर कॉम्बिनेशन, ठीक है, तो लीनियर कॉम्बिनेशन होती है। एक होते हैं 4 ईयर कोफिशिएंट्स। तो क्या होते हैं ये? दो बातें हैं, एक तो है लीनियर कॉम्बिनेशन, दूसरा है 4 ईयर कोफिशिएंट्स। ये सारा पार्ट किसका है? linear algebra का। और किस बुक में अच्छा दे रखा है ये टॉपिक जो ऐसे ऐसे हैं शोम सीरीज में, तो आप पढ़ लेना, उसमें सारा डिटेल दे रखा है आपको। तो लीनियर कॉम्बिनेशंस हैं एंड 4 ईयर कोफिशिएंट्स हैं। क्या है? हम लीनियर कॉम्बिनेशन तो पढ़ चुके हैं पहले, कैसे पढ़ चुके हैं? Let capital S, capital S कोई सेट है, इसका सबसेट है आर क्यूब का, consists Consists of three vectors, मान के चला हूं मैं, थ्री वेक्टर्स किसके, आर क्यूब के, उनके नाम ले दिए मैंने, एक तो u1 ले दिया 1 2 1, दूसरा ले दिया u2 2 1 -4, तीसरा ले दिया मैंने u3, u3 कितना है 3 -2 1। ठीक है, पहला क्या एस ऑर्थोगोनल सेट है, बताओ, क्या एस एन ऑर्थोगोनल सेट या साधारण सेट है?
Simple sir.
क्या
ऑर्थोगोनल सेट है सर।
ऑर्थोगोनल है सर।
ऑर्थोगोनल है? तो u1 u2 की इनर प्रोडक्ट कितनी आएगी, 0। U1 u3 की कितनी आ रही है, अगेन 0, और u2 u3 की
0 आ रही, 0 0।
0। दूसरा, क्या एस ए बेसिस सेट है ऑफ are cube का? क्या है, क्या S basis set R cube का? बताओ।
Yes sir.
है भाई बेसिस, तीनों एल I है, तो यस है, अगले को भी यस बोल रहा है।
Yes sir.
तीसरा क्वेश्चन, क्या एस ऑर्थोगोनल बेसिस है आर क्यूब के? Orthogonal basis of R cube क्या है?
Yes sir.
Yes sir.
ये भी है। सारी जगह हाँ हाँ कर रहे हो, आज अच्छे बच्चे हो रहे हो, ना ना तो करते ही नहीं। अगर मैं कोई चौथा वेक्टर उठाऊं आर क्यूब का, क्या इनके लीनियर कॉम्बिनेशन में लिखा जाएगा?
जी सर, लिखा जाएगा।
क्यों
बेसिस है ना सर,
क्यों?
बेसिस होता है ना सर।
नो नो, ये रीजन नहीं है।
सर बेसिस जनरेट करता है ना, बेसिस से जनरेट होती है।
हाँ
वही तो लीनियर कॉम्बिनेशन की बात सर कर रहे हैं ना।
हाँ, क्योंकि चौथा वेक्टर जैसे मैंने उठाया LD set हो जाएगा वो, ठीक है। और LD set हो तो बेसिस के एलिमेंट के लिए कॉम्बिनेशन में जरूर लिखा जाएगा, बेसिस को जनरेट करते हैं, सही कह रहे हो।
ये रिजल्ट भी तो सर आप बताए थे।
तो next question, can we write V को मान लीजिए आप वेक्टर है कोई 7 1 9 as a LC stand for linear combination, किस किस की, U1 की, U2 की and U।
Hello sir, hello sir, आपकी आवाज नहीं आ रही।
तो आ नहीं रही आवाज? Hello
आप
hello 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 hello,
अब बोलो सर।
क्या इनके लीनियर कॉम्बिनेशन में है ये? क्या लिख सकते हैं इसको?
Yes sir.
लिख सकते हैं। तो क्या रिलेशनशिप आएगी? V is equal to, ये आएगी linear combination, V is equal to x1 u1 plus x2 u2 plus x3 u3। जो x1 x2 x3 कहाँ से हैं? फील्ड से हैं। अब इन सभी की वैल्यू पुट कर दीजिए, इन सभी की वैल्यू पुट कर।
सर आवाज नहीं आ रही। हेलो सर, आवाज।
हेलो हेलो हेलो, आ रही है अब? Hello hello
हाँ सर, हाँ sir,
hello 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 hello.
हाँ सर आ रही है अब तो।
हाँ, तो मैं इसको कैसे लिखूंगा? x1 into 1 2 1 plus x2 into 2 1।
linear combination में ऐसे इनको सॉल्व इसकी वैल्यू निकालूंगा।